दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपको बताएं, MoneyView एप से लोन लेने का सबसे असान तरीका दोस्तो अगर आप इंडू बिजवल है तो भी लोन ले सकते हैं, अगर आपका कोई बिजनस है तब भी आप लोन ले सकते हैं दस अजार से ले करके पांच लाख तक का लोन ले सकते हैं, और सबसे अच्छा बात ये RBI से रजिस्टेड है, मतलब इस पर धोखादड़ी का कोई सवाल ही नहीं उड़ता है, ठीक है तो दोस्तों अगर आप भी MoneyView एप से लोन लेना सीखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखेगा तो चलिए मैं आपको बताता हूँ MoneyView एप से कैसे लोन लेते हैं, मैं आपको लाइप रूप दिखाता हूँ सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पर सर्च करेंगे MoneyView जैसे ही सर्च करेंगे तो यह वाला एप्लिकेशन आपके सामने आएगा, इसे डाउनलोड कर लेना है इस एप्लिकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिपकिप्शन में भी दे दिया हूँ, आप वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं उसके बाद हम Open पर क्लिक करेंगे, जैसे ही Open करेंगे तो कुछी इसतरा का इंटरफेस आएगा यहाँ पर देखिए हमें बता रहा है कि आपको 10,000 से लेकर 5,000,000 तका लोन मिल सकता है, ठीक है उसके बाद हम आएंगे नीचे, यहाँ Get Started पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए हमें Permission देना होगा, तो Allow Access पर क्लिक करेंगे और इनको Allow करेंगे, चार बार यहाँ पर Allow करना होता है जैसे ही Allow करेंगे तो कुछी इस तरह का इंटरफेस आएगा यहाँ पर अपना एक Gmail ID देंगे, यहाँ पर अपना Mobile Number डालेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टीक मार्क लगाएंगे और Continue उपर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि आप Sellerie है, मतलब आप कहीं पर जॉब करते हैं या फिर आपका कोई Company है, तो जैसे मैं जॉब करता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करूँगा उसके बाद दोस्तों इसके बारे में हमें कुछ डिटेल देना होगा, जैसे यहाँ पर अपना Pool Name देंगे जो भी आपके Payne Card पे नाम होगा, वही नाम यहाँ पर देंगे यहाँ पर आप बताएंगे कि आप महीने में कितना कमाते हैं यहाँ पर दोस्तों बताया भी गया है कि minimum 15,000 आपका सेलरी होना चाहिए अगर आप मुंबई, डेली, NCR से हैं तो 25,000 सेलरी होना चाहिए और दूसरे जगह से हैं तो 20,000 सेलरी होना चाहिए cash मिलता है या फिर check मिलता है या फिर online आपके खाता में transfer होता है तो जैसे यहाँ online पर हम click करेंगे उसके बाद यहाँ पर हम bank account का नाम बताएंगे कि कौन से bank में पैसा आता है उसके बाद दोस्तों हमारे account में पैसा आता है तो अगर उसका कोई PDF होगा रहे है तो यहाँ पर बताएंगे तो हमारे पास नहीं है तो हम no करेंगे उसके बाद इस पर click करके हम बताएंगे कि हम loan क्यों लेना चाहते है कोई भी region select करेंगे यहाँ पर उसके बाद दोस्तों continue उपर click करना है दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह एक चीज मैं यहाँ पर गलत बता दिया था यहाँ पर मैं बताया था कि आपको full name देना है जबकि यहाँ पर full name आपको अपने company का देना है जिस company में आप job करते हैं ठीक है उसके बाद सभी detail भरने के बाद continue उपर click करेंगे जैसे ही continue उपर click करेंगे तो कुछ ही इस तरह का interface आएगा यहाँ पर अपना gender select करेंगे अगर आप पूरूस हैं तो male पर click करेंगे महिला है तो female पर click करेंगे उसके बाद यहाँ पर first name देंगे यहाँ पर last name देंगे दोस्तो जो भी आपके pain card पे नाम होगा वही नाम देना है उसके बाद यहाँ पर date of birth select करेंगे जहाँ पर अभी रह रहा है वहाँ का pain code यहाँ पर डालेंगे उसके बाद यहाँ पर बताएंगे आप कितना पढ़े लिखे हैं आप एक बार check करेंगे अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पर confirm and check eligibility पर click करेंगे उसके बाद दोस्तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का interface आएगा यहाँ पर language बताया जाएगा आप language यहाँ पर switch करेंगे यहाँ पर switch करते हैं हम English उसके बाद दोस्तो यहाँ पर बता रहा है कि आपको अगर SMS या फिर email पर mail भेजा जाएगा तो किस language में भेजा जाएगा तो इस पर हम click करेंगे और English ही select कर लेंगे उसके बाद save and continue उपर click करेंगे उसके बाद दोस्तो यहाँ पर दिखिए दो तरह का loan अप्रूव हुआ है पहला है कि अगर हम bank का statement अगर upload करते हैं तो 30,000 का loan मिलेगा और अगर statement डाउनलोड नहीं करते हैं तो सिर्फ 10,000 का loan ही मिलेगा चलिए हम इसी पर click करेंगे जो भी आपको अच्छा लगता है उस पर click करेंगे आपके पास अगर bank का statement है तो उसको upload करके 30,000 का ले सकते हैं मैं 10,000 का ही ले करके दिखाता हूँ continue उपर click करूँगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए 7,000 का approve हुआ है उसके बाद हम apply पर click करेंगे जब यह loan हम पूरा कर देंगे उसके बाद हमें 28,000 का loan मिलेगा और जब यह भी loan ले करके हम पूरा कर देंगे मतलब चुका देंगे पैसा वापस कर देंगे तो हमें 5,000,000 तक का loan मिलेगा चलिए 7,000 अप्रूव हुआ है इस पर click करेंगे apply now पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए बता रहा है कि 7,000 का loan मिलेगा अगर आप इसको और कम करना चाहें तो 5,000 तक कर सकते हैं इस पर click करके ठीक है उसके बाद तीन मंत का ये loan है तीन मंत में हमें चुकाना होगा हर महीने 2,487 रुपया हमें देना होगा जिस पर 153 रुपया का interest है ठीक है उसके बाद apply पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिखे कुछ personal information और हमें देना होगा जैसे यहाँ पर father का नाम डालेंगे यहाँ पर mother का नाम डालेंगे यहाँ पर इस पर tick mark लगाएंगे जहाँ पर अभी रह रहे हैं उसका address यहाँ पर डालेंगे continue पर click करेंगे 6 गंटे से लेकर 24 गंटे के अंदर loan अप्रूब हो जाएगा आपके account में transfer कर दिये जाएगा bank account आप दे चुके हैं अगर फिर से bank account मांगता है continue पर click करने के बाद तो bank account डाल करके submit कर सकते हैं जिसमें 6 गंटे से लेकर के 24 गंटे तक का समय लगता है तो दोस्तो इस तरीके से money view एप से loan ले सकते हैं